ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA SPIRITUAL में। आज के इस वीडियो में श्री यंत्र के रहस्य के बारे में जानते हैं, क्यों महालक्ष्मी को प्रसन्न करने का ये अचूक यंत्र है और क्या इसके रहस्य हैं, क्या लाभ हैं, पूर्णतः इस वीडियो में समझेंगे। सबसे पहले समझते हैं श्री यंत्र का अर्थ क्या है। शास्त्रों के अनुसार यह स्पष्ट रूप से विदित है कि श्री यंत्र माँ भगवती त्रिपुर सुंदरी जी का यंत्र है। यंत्रों में इस यंत्र राज के नाम से भी जाने जाने वाले यंत्र का महिमा बहुत महान है। यह सर्वविदित है कि श्री यंत्र में माँ देवी लक्ष्मी जी का वास होता है। श्री यंत्र कैसे कार्य करता है, तो आपके मन में ये सवाल जरूर आता होगा। आइए इसका भी हल जानते हैं। श्री यंत्र संपूर्ण ब्रह्मांड की उत्पत्ति तथा विकास का प्रतीक माना जाता है और इसी के साथ यह मानव शरीर का भी घोतक होता है। श्री यंत्र बहुत ही प्राचीन तथा शुभता का कारक माना जाता है। श्री यंत्र की अधिष्ठात्री देवी स्वयं माँ श्री विद्या अर्थात माँ त्रिपुर सुंदरी हैं, उन्हीं के रूप में इस यंत्र को पूजा जाता है। जी हाँ, यंत्र शास्त्र के अनुसार श्री यंत्र लक्ष्मी जी को आकर्षित करने वाला प्रभावी श्री यंत्र के माध्यम से आर्थिक स्थिति मजबूत होती है और आर्थिक परेशानियां भी दूर हो जाती हैं। शास्त्र में हर कार्य के लिए यंत्रों का निर्माण किया गया है, जिसमें फाइनेंशियल प्रॉब्लम को दूर करने के लिए श्री यंत्र का निर्माण किया गया है, वही है श्री यंत्र। अब जानते हैं कि क्या श्री यंत्र वाकई चमत्कारी है, ये सवाल भी बहुत से लोग करते हैं। तो शास्त्रों के अनुसार श्री यंत्र का निर्माण सिद्धि मुहूर्त में ही किया जाता है, जैसे कि गुरु पुष्य योग, रवि पुष्य योग, नवरात्रि, धन त्रयोदशी, दीपावली, शिवरात्रि, अक्षय तृतीया इत्यादि शुभ तिथियां हैं। श्री यंत्र निर्माण और स्थापन के लिए ये बेस्ट तिथियां हैं और इन्हीं शुभ अवसरों पर श्री यंत्र की पूजा भी की जानी चाहिए और वही लाभकारी होता है, कभी भी कर लेंगे तो नहीं होता है। तो श्री यंत्र की पूजन विधि क्या है, ये आपके मन में सवाल आ रहा होगा। आइए इसे भी समझते हैं। श्री यंत्र को किसी योग्य व्यक्ति के द्वारा ही सिद्ध कराना अच्छा रहता है। इसे सिद्ध करने के बाद आप आपके घर में यानी कि पूजा घर में स्थापित कर लें इसे। आप यंत्र को किसी भी अन्य स्थानों में जैसे कि दुकानों में, ऑफिस में रख सकते हैं। नित्य इन मंत्रों से श्री यंत्र की पूजा करनी चाहिए। श्री यंत्र की जितनी पूजा होती है उतना ही उसका बल बढ़ता जाता है और उसकी शक्ति बढ़ती है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह भी है कि आप इस दिन लक्ष्मी नारायण की पूजा सफ़ेद कमल या फिर सफ़ेद गुलाब या पीले गुलाब से करें, ज़्यादा बेहतर रहेगा। श्री यंत्र में कितने त्रिभुज होते हैं, ये भी सवाल होता है बहुत से लोगों का, तो ये भी समझते हैं। बहुत सारे श्री यंत्र होते हैं, जैसे कि कुबेर यंत्र होता है, व्यापार यंत्र होता है, लेकिन श्री यंत्र को सबसे महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त इसलिए हुआ है क्योंकि यह यंत्र राजा का होता है। जी हाँ, पहले उसकी रचना समझनी बहुत ही आवश्यक है। श्री यंत्र की रचना पांच त्रिकोण के नीचे के भाग के ऊपर के चार त्रिकोण के संयोजन से, जिसमें कि टोटल 43 त्रिकोण द्वारा निर्मित हो जाती है, बन जाती है। ये खास इसलिए भी है। यंत्र का क्या मतलब होता है? इन त्रिकोणों को दो कमल घेरे हुए होते हैं। पहला कमल अष्टदल का होता है और दूसरा बाहरी कमल अष्टदल का षोडश दल होता है। यंत्र को हमें कोई अच्छा सा दिन देख करके शुक्ल पक्ष शुक्रवार के दिन श्री यंत्र को क्या करना चाहिए, गंगा जल से धो लेना चाहिए। श्री यंत्र का उपयोग कहाँ करना चाहिए, ये भी सवाल होता है बहुत से लोगों का। तो आप श्री यंत्र को अपने मंदिर में स्थापित करें, माता लक्ष्मी का ध्यान करते हुए आपको रखना चाहिए। इसके बाद श्री यंत्र मंत्र का जप करते हुए यह कम से कम 21 बार माला पर आपको जपना चाहिए, जो कि 5 दिन तक करनी होती है। इसके बाद ही श्री यंत्र सिद्ध होता है। जी हाँ, श्री यंत्र को मोहित करने वाला तीनों लोकों का मोहन यंत्र भी कहते हैं हम सभी। और यह यंत्र सर्वरक्षा, सर्वव्याधि निवारक, सर्वकष्टनाशक होने के साथ साथ सर्वसिद्धिप्रद, सर्व सौभाग्यदायक भी माना जाता है। श्री महालक्ष्मी नमः, श्रीं ह्रीं क्लीं श्रीं ह्रीं महालक्ष्मी नमः, श्रीं ह्रीं कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद श्रीं ह्रीं श्रीं महालक्ष्मी नमः। इस मंत्र से शुद्धि करनी होती है। श्री यंत्र मंत्र कैसे स्थापित करना चाहिए? तो श्री यंत्र को घर में, ऑफिस में या किसी भी ऐसी जगह जहां से आपको धन की प्राप्ति होती है उस जगह पर स्थापित किया जाता है। श्री यंत्र बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली माँ ललिता देवी पूजा चक्र है। कौन सा यंत्र सर्वोत्तम होता है, अब आपके मन का यह आखिरी सवाल होगा। तो श्री यंत्र समस्त यंत्रों में सर्वश्रेष्ठ होता है तथा यह शुभ और लाभ को आपके जीवन में लाता है। श्री यंत्र में साक्षात माँ लक्ष्मी जी का वास होता है। श्री यंत्र के इस्तेमाल से किसी भी प्रकार की आर्थिक समस्याएं तुरंत मिट जाती हैं। तो किसी भी प्रकार के आर्थिक समस्या से आप परेशान हैं तो श्री यंत्र जरूर स्थापित करवाइए घर में, जीवन की सभी बाधाएं दूर होती हैं। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं। ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव।